bhashashikshan के आज के इस विशेष सत्र में मित्रों आपका स्वागत है। आज मैं आपके विविध प्रश्नों का जवाब एक साथ देने का प्रयास करूंगा जो आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में दिया है। चूँकि मुझे लगता है कि यह जो आज मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूं, इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाएं और एक ही प्रश्न कई लोगों के लिए लागू हो सकता है। सबसे पहला प्रश्न आया है, इनका नाम है एवरीथिंग यू शुड नो। इन्होंने कहा है कि सर मैंने एम ए ट्रांसलेशन स्टडीज़ से किया है और मेरा medium of examination Hindi and English दोनों है। मार्कशीट में भी एग्जैक्टली सेम ऐसा ही लिखा हुआ है। इनका एलिजिबिलिटी के बारे में प्रश्न है। देखिए, एक चीज़ मैं आप लोगों को स्पष्ट कर दूं कि एम ए इन ट्रांसलेशन भले ही आपको ट्रांसलेशन सिखाता है, लेकिन इसके साथ आपके पास सर्टिफिकेट या डिप्लोमा इन ट्रांसलेशन ज़रूरी है, क्योंकि यह जो एमए है आपका वह इक्विवेलेंट टू पोस्ट ग्रेजुएट माना जाता है। तो ट्रांसलेशन का डिप्लोमा नहीं होगा तो आपकी एलिजिबिलिटी नहीं है। दूसरी बात, मीडियम यहाँ हिंदी और इंग्लिश लिखा हुआ है, यह सफिशियंट है। इसके बावजूद भी ग्रेजुएशन में आपका रिवर्स कुछ ना कुछ होना चाहिए, या तो मीडियम इंग्लिश हो या मीडियम हिंदी हो, या फिर ग्रेजुएशन में आपका एक सब्जेक्ट हिंदी या इंग्लिश हो, आपके इस परिणाम के मुताबिक। आगे चलते हैं। अगला है, इन्होंने किया है upsc जेटीओ का जो अटेस्टेशन फॉर्म है वो कैसे भरना है, इसके लिए भी एक वीडियो बना दो। मैंने upsc के अटेस्टेशन फॉर्म पर एक वीडियो बना दिया है, मुझे लगा आप लोगों ने देख लिया होगा, एक बार उसको चेक करें, इस पर वीडियो ऑलरेडी है। इसके बाद इन्होंने लिखा है, स्टडी अन्नपूर्णा जी ने लिखा है कि मैं जून 2022-23 के सेशन में pgdt के लिए एडमिशन लिया था और एग्ज़ाम दिसंबर 2023 में दिया और मेरा रिज़ल्ट का प्रिंटिंग डेट 2024 जून है, तो मैं एलिजिबल हूँ या नहीं, सॉरी इनका है पासिंग ईयर क्या डालूँ। देखिए, pgdt के जो लोग हैं, pgdt के लोगों में, या सिर्फ pgdt नहीं, ignou से जो लोग भी कोर्स कर रहे हैं उनके मार्कशीट में जिस दिन मार्कशीट प्रिंट होगी, मान लीजिए पाँच साल पहले आपने डिग्री लिया है, आज आप जाएंगे तो आज का डेट प्रिंट होगा, वह मायने नहीं रखता। आपका जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट आता है, जो यूनिवर्सिटी आपको देती है, उसके लिए छः सौ रुपया देना पड़ता है, तो वह जो उस सर्टिफिकेट पर जो डेट या मंथ प्रिंट रहता है वही माना जाता है, क्योंकि ओरिजिनल सर्टिफिकेट का डेट ही एक्चुअल होता है। वो तो बाय डिफ़ॉल्ट उनके कंप्यूटर में ऐसा सेट है कि जिस दिन छपेगा जिस दिन प्रिंट होगा उस दिन का दिन दिया जाएगा। तो आप जो भी लोग 2023 में, 21 में, 22 में किए हैं तो पहले एक बार आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट चेक कर लें। अगर आपने ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं मंगाया है तो उसके मंगवाने का उपक्रम करें और अपना जब जैसे मान लीजिए दिसंबर में एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है तो 2023 देंगे, अगर उसके पहले वाले साल में हुआ है तो 2022 देंगे। आप इस तरह से एग्ज़ाम का डेट देंगे। अगला सवाल किया है, ये जी के सी क्यू हैं, इन्होंने पूछा है सर कौन सा फॉन्ट सही रहेगा हिंदी टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए मंगल के अलावा। देखिए फॉन्ट की जहाँ तक हम बात करें कि फॉन्ट कुछ नहीं है। अगर आप विंडोज़ का ऑफिस 2007 प्रयोग करते हैं तो उसमें मंगल होगा। 2008-9 जब आया है तो उसमें अपराजिता आ गया था और उसके बाद अब 2011 जो चल रहा है उसमें कोकिला आ गया है। ये अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट कंप्यूटर में आता है, तो आपको कोई परिश्रम करने की ज़रूरत नहीं या अलग से सीखने की ज़रूरत नहीं है, यह आपके कंप्यूटर के अनुसार है। तो मंगल फॉन्ट ही मान के चलिए, वो मंगल फॉन्ट है क्योंकि वह यूनिकोड फॉन्ट है। और इसके बारे में मैंने एक वीडियो किया है, आप सर्च करके देख सकते हैं, कार्यशाला नाम से हमारा जो प्लेलिस्ट है उसमें यह मिल जाएगा आपको। तो आप उसमें ना घबराएं, इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड मेन है, आपको इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड में टाइपिंग सीखना है। ये सुनील जी ने पूछा है अभी भी जुलाई 2024 एडमिशन हो रहा है क्या? सुनील जी आप ignou के वेबसाइट में जाएं, मेरे ख्याल से 16 अगस्त तक उन्होंने डेट बढ़ाया है, एक बार चेक कर लें। ignou एडमिशन करके सर्च करेंगे तो मिल जाएगा, या ignou dot A C dot in website है, आप उस पर जा कर के देख लें। फिर इस मैडम ने कहा है क्या प्रोजेक्ट को हम टाइप भी कर सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल, आप टाइप करके भेज सकती हैं, हाथ से भी लिख के भेज सकती हैं, कोई पाबंदी नहीं है। अगला प्रश्न ये किया है कि क्या गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए अपने ऑफिस से एनओसी लेने की ज़रूरत होती है? जी हाँ बिल्कुल लेने की ज़रूरत होती है। कारण क्या है कि आप जहाँ भी जाएंगे नौकरी के लिए छुपा तो सकते नहीं, तो अगर आपका ऑफिस एनओसी नहीं भी देता है तो आप इंटीमेशन दे दीजिए कि मैंने अप्लाई किया है, और एनओसी नहीं देंगे ऐसा अगर वो लिख के दे देते हैं तब भी काम चल जाएगा, लेकिन आप आवेदन करके ऑफिस को ज़रूर बताएं। इन्होंने पूछा है A V eight four eight zero ने, इन्होंने पूछा है सर्टिफिकेट कोर्स कहाँ से कर सकते हैं और ड्यूरेशन कितने दिन का होना चाहिए। देखिए सर्टिफिकेट कोर्स के लिए मान्यता प्राप्त जो भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज है आप वहाँ से कर सकते हैं। इसके ऊपर भी हमने एक वीडियो डाला है, आप उसको देख सकते हैं, या आप जिस शहर में रहते हैं वहाँ के कॉलेज या यूनिवर्सिटी में बात करके देखें, वहाँ सर्टिफिकेट कोर्स का ऑप्शन मिल जाएगा।
चलिए मित्रों, मुझे लगता है मैंने आप लोगों के प्रश्नों का जवाब देने का प्रयास किया है। चलते चलते एक प्रश्न मैं भी आप लोगों से कर लेता हूं। देखिए, यह प्रश्न पत्र आया था स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की परीक्षा में, जिसका निवारण न हो सके। इसके लिए चार विकल्प दिया है: दुर्निवार्य, कष्ट साध्य, अनिवार्य और अपरिहार्य। इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए? हालांकि आप लोग टिक किया हुआ देख सकते हैं कि तीन नंबर में टिक किया हुआ है, पर क्या यह सही है? जवाब आप आ, कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें भेजेंगे, आ, मुझे इंतज़ार रहेगा। फिर ऐसे ही दस एरर फाइंडिंग्स पर मैं चर्चा करूंगा अगले वीडियो में। जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है अगर वीडियोस पसंद आ रहे होंगे तो अपने साथियों से।